वेल्टम फ्रेंड्स आज मैं आपको रेपब्लिक डेपर ब्रोचेज बनाना सिखाऊंगी उसके लिए सबसे पहले हमें सेफ्टे पिन प्रशेज कैची मोल्डेट चाहिए वेलकम पाउडर चाहिए और पैबी कैप्रेट ग्लूव सबसे पहले एक शीट पर हम एक फ्लैग एक परड़ पिजिन और काइट कट कर लेंगे ड्रॉ करके कट करेंगे उसके बाद मोल्डेट लेंगे मोल्डेट में हाडनर और रेजिन दो पैक निकलेंगे उन्हें हमें टैलकम पाउडर लगाकर मिक्स करना है हाथों में टैलकम पाउडर लगाना जरूरी है इससे वो हमारे हैंड्स पे स्टिक नहीं होगा बराबर रेजिन और हाडनर लेंगे थोड़ा थोड़ा यूज करेंगे एक साथ सारा यूज नहीं करेंगे थोड़ा थोड़ा निकालेंगे इक्वल क्वांटिटी में दोनों को मिक्स करेंगे टैलकम पाउडर लगाकर हाथों में मिक्स करेंगे इतना मिक्स होना चाहिए कि वह वाइट कलर में चेंज हो जाए अच्छे से मिक्स होना चाहिए टैलकम पाउडर लगाएंगे फिर नीचे एक बेस में हम कोई भी पॉलेथेन या कोई भी चिकनी सर्फेस ले सकते हैं जिस पर वो चिपके नहीं वहाँ पर हम टैलकम पाउडर लगाकर उसे बेल लेंगे मोल्डेट को बेलने के बाद अच्छे से बेलें बराबर होना चाहिए हो अच्छे से बेलने के बाद हमने जो कार्ड बोर्ड पर कार्ड शीट पर हमने जो भी फिगर बनाई है जैसे बर्ड की फ्लैक की काइट की उसे उस पर रखेंगे और ड्रॉ कर लें पैंसे ड्रॉ करें नहीं करना चाहते हैं डारेक्ट भी कट कर सकते हैं आप नाइफ से कट करें सिजर से कट करें किसी से भी कट कर सकते हैं उसे यह एजी से कट हो जाएगा कर दो किसी सिजर से कट करने में वह ज्यादा पिनेशिंग से कट हो जाता है दो कर दो कर दो आएगा बहुत पत्दा नहीं करना है मोल्डेट को थोड़ा सथीक रखना है तेलकम पाउडर लगाकर एज़ेस को लेबलिंग कर देंगे बहुत पत्दा कर देंगे स्थीक रखना है यहां शेफ हमें तुरह सही नहीं लग रहा है वहां हाथ से सही कर सकते हैं बचा हुआ जो भी मोल्ड़ट है उसे फिर से हम नेक रोटी जैसा पेलेंगे लिए टेलकम पड़र लगा कर और फिर रखेंगे लिस्ते वह सर्फेस पे चिपक नहीं जाएं जैसान झालमच्प कर चला में जाएं कर और भी मोल्ड़ब जैसा रहां भी मुआः नहीं। मुआ जैसान जाएं वहां ह सर्फेसरों कर की झालिए ठागज़ लिए बtóन मुआीआ पान्सी करीक बचाला से नहीं फेस्टेता लें सेफ्टी पिन लेंगे एक स्क्वायर बनाएंगे स्क्वायर रेक्टेंगल योगी शेप है हमें सेफ्टी पिन को डॉव से अटैच करने देंगे बनाना है कि फैब्रिक ग्लू लेंगे थोड़ा सा उस रेक्टेंगल पे लगाएंगे मोल्डिक पे सेफ्टी पिन उस पर स्टिक करेंगे थोड़ा सा प्रेशर देंगे इस तरह से भी लगा सकते हैं और मैं दूसरा तरीका बताऊंगी उस तरीके से भी लगा सकते हैं कि अग्या बनाच और ड्रोड़ा पिलवाएंगे पुरुस्ति इस टिपन उससे अटाच कर देंगे पूरी देर सूपने देंगे पूरी देंगे टूथपिक से फैदर की इंप्रेशन देंगे आइस दनाएंगे टेल में थोड़ा सा लाइनिंग देंगे अब इसे हम स्ट्रेट करके सूखने देंगे इसे हम आइसे आइसे अटाच कर देंगे सेफ्टी पेन आसानी से बंद हो जाए खुल जाए इतना स्पेस होना शेहिए जादा मोटा ना लगाए गैप में इतना ही होना चाहिए लुड़ेट शेटि पेन खुल भी जाए और बंद भी जाए असानी से फ्लाइक बनाएंगे इसी तरह से कार्बोर्ड रखें कट करेंगे ग्रॉ करने के बाद कर लेंगे फ्लाइक पर राइको शेप अगर करने से सही नहीं लखता है असा सही कर देंगे कर राद करेंगे झाल झाल खीश केफिन लगाएंगे फड़ा शा मोट्स केफिन लगा कर, खीश कासा रेस्स सेखिन पर प्रेस्ट केफिन लगा कर यह क्वेश्ट में जागा ने और उसकर मोल्ड एक पर युटबरेक्टबल पीस पर थेचेए प्रेश्ट होना है खेखिगे समुगर, इस पीड एकाइब, मृपलायमी काइए, पीडनी कर लोडने, पाइब, आनकी खूद पाइए быстро. एक वर नुँम तरूम नग्टार ने का रब देंग. नेक्स पनाएंगे हमें काइट वह इसी तरह से बनाएंगे जो बचा हुआ मोल्लिट है मिक्स करा हुआ उसको अच्छे से मिक्स करेंगे का वह एंगे का साथ मिक्स करता हुआ बचा है जलिए हुआ एलिए उसको बचा है जलिए उसको बच्ते जलिए ना ज्यादा मूटा ना ज्यादा पत्ना कार्बूर चुकाई करने काटिए कार्बूर से उसे नाइब से उस पे ड्रॉ कर लेंगे और फिर सिजर से कट कर लेंगे सिजर से वो सफाई से कट हो जाता है इसलिए सिजर यूज़ करें तो ज्यादा बैटर है और जो नाइफ से कर सकते हैं वो नाइफ से भी कर सकते हैं कोई रिकत नहीं यूज़ने को आसाली से चिजर से एकर कितरे कट हो जाता है का अपहना है अधन से नहीं जाएंगे का अपहना है चा और से बantal है और दो पर चुछाओ पर देटाख पर उंपादे धुछ। का अब दो समय दो जाएंगे जाएंगे गस अध्सा पर दो कि अध्के दो झादा है झाल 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 झाल